कई दूसरी वीडियोस उन लोगों की भी देखी जो, जो बहुत धार्मिक संदेश तो दे ही थी दे ही रही थी, लेकिन धर्मगुरु तो नहीं, लेकिन मैं उनको ये जरूर कहूँगा कि हाँ, वो पहुंची हुई चीज़ें जो जिन विषयों पर उन्होंने अपनी वीडियोस लोगों तक पहुंचाई हैं, तो मुझे लगा कि जितनी चीज़ें उन्होंने कही हैं, अगर मैं उन चीज़ों को किसी भी सेंस या संदर्भ में आपके कहे हुए संदेशों के प्रमुख भाव से अगर कंपेयर करूं तो वो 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 अपनी जगह ठीक है और आपके भाव एकदम स्वच्छ और निर्मल और सभी को रास आने वाले हैं। फिर जब मुझे ये लगा कि जो मन को मेरे एक चीज समझ नहीं पाया मैं अभी तक कि उधर उनके व्यूज कम दिनों में जितने पहुंचे और यहाँ ज्यादा दिनों में, तो हमारा जो वो दायरा है।
अब प्रमोशन नहीं करते ना हम, जो एस ई क्यू एक्टिविटीज़ होती हैं, जो सॉफ्टवेयर ऑप्टिमाइजेशन होता है, गूगल का ऑप्टिमाइजे ऑप्टिमाइजेशन का सिस्टम होता है, तो गूगल अपने क्रॉलर के अकॉर्डिंग उसका प्रमोशन करता है, उस प्रमोशन पर खर्चा करना पड़ता है, एक टीम बैठानी पड़ती है।
जी। जी।
ये लाखों में व्यूअर इसके व्यूज हो सकते हैं, लाखों सब्सक्राइबर ओवरनाइट हो सकते हैं, उस पर आपको लाखों रुपए खर्च करना पड़ेगा। अगेन वही, जब मैं कुछ प्राप्त नहीं करने निकला मैं खर्च क्यों करूं?
हम्म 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 हम्म
इतनी बढ़िया बुद्धि तो मेरी है, मतलब इतना ऐसा, मतलब वैसे तो मैं बिल्कुल हॉलर टाइप हूँ पैसे के मामले में, लेकिन इतनी दिमाग मेरे अंदर जरूर है कि मुझे जब लाखों लाखों रुपए कमाने नहीं तो मैं लाखों खर्च क्यों करूँ? और मुझे इसका दर्द क्या, उनको उस बात के साथ चेष्टा होगी, वो जरूर अपनी वीडियो में बोलते होंगे सब्सक्राइब करें, ये करें। देखिए एक बात आप और भी तो, अब एक बात और भी तो सुन लो, ये कितनी महानता की बात है उन तमाम दर्शकों की, उन सब सब्सक्राइबर्स की, कि मेरे ना कहने के बाद भी उन्नीस हजार लोगों ने कर रखा है।
जी। सर नहीं, सब्सक्राइबर
मतलब उन्नीस हजार लोग संबुद्ध भी हैं, ऐसी बात नहीं है। एक में
एक जी, एक जीरो कम लगेगी, वो लगेगी जल्दी।
नहीं, कोई फर्क नहीं पड़ता उससे। ये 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 शर्मा ये देखिए, अब आप एक बात सुनो, हम क्यों उसकी चेष्टा, हम क्यों कंपैरिजन करें किसी का? मैंने कह रहा हूं मेरी मेरी तुलना तो बुद्ध और महावीर से करो, कृष्ण और क्राइस्ट से करो।
हम्म हम्म हम्म
मेन तंबाकू और गुटखा और बाम और चंदन और चूर्ण और चटनी और ये नेवला छाप दंतमंजन बेचने वाला गुरु नहीं हूं, मजमा लगाने वाला गुरु मैं नहीं हूं।
हम्म हम्म हम्म
मेरी तो तुलना करनी है तो उनसे करो तो, तो मुझे अच्छा लगा, और मेरा काम भी वैसा ही है। तो उनके तो पास तो पांच थे, क्या करा किसी ने?
हम्म
बाकी लोग, बाकी लाइट, किसी के जीवन क्या, एक बुद्ध पैदा नहीं कर पाए बुद्ध पूरे जीवन में अपने, एक व्यक्ति दूसरा नहीं पैदा कर पाए।
हम्म हम्म
और जो पूर्ण काश्यप जिसको गद्दी देना चाहते थे उसको ईंटों से पीट पीट के उनके सामने ही मार दिया वहीं।
जी।
जेतवन में, तो हम उन्नीस लाख हो गए। चलो उससे क्या हो जाएगा? मेरा सुख खंडित होगा, मेरी शांति भंग होगी, मेरा मेरा आनंद और मेरा जो प्रमाद है, सात्विक प्रमाद, प्रमाद नेगेटिव में सुना होगा आपने, मैं सात्विक प्रमाद की बात करता हूं।
जी। जी। हम्म। जी। हम्म।
मैं तीन बजे से छह बजे तक साधना करता हूं, ढाई बजे से छह बजे तक, साढ़े छह तक साधना करता हूं, मैं साढ़े छह बजे फिर सो जाता हूं, मैं आठ बजे उठता हूं।
जी जी जी। जी।
तो जो मेरा जो ये आनंद है ये तो मेरा भंग हो जाएगा।
हम्म हम्म हम्म।
मैं सारा दिन माथा पोत के यहीं बैठा रहूंगा दर्शन देने के लिए, वो दस दस रुपए वालों से, वो दस दस रुपए डिब्बे में डाल रहे होंगे।
हम्म हम्म
मैं कचरा इकट्ठा नहीं करना है मेरे को। गीता के कितने पढ़ने वाले हैं सब दुनिया में, बाइबल के कितने पढ़ने वाले हैं, रामायण के कितने पढ़ने वाले हैं, हनुमान चालीसा कितनों को याद है, शिव आरती कितने लोग जानते हैं, रुद्र संहिता के कितने लोगों ने नाम सुना है, कितने घरों में रखी है, जितने घरों में शराब के बड़े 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 केस हैं, शराब के वो क्या बोलते हैं उसको, वो लगाते हैं लोग अपने घर में, बार टाइप बनाते हैं, क्या कितने घरों में है, और कितने घरों में आपको बुक शेल्फ मिलेंगे, कितने घरों में पुस्तकें रखी हुई मिलेंगी, कितने घरों में चंदन और पूजा की सामग्री आपको मिलेगी, गुटके की गुड़िया, गुटके की पुड़िया हर आदमी की जेब में मिलेगी, लेकिन चंदन की पुड़िया आपको किसी की जेब में नहीं मिलेगी, केसर की डिब्बी आपको किसी की जेब में नहीं मिलेगी, शीशी आपको आंटी में लगी हुई मिलेगी।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
नकारात्मकता सदा ज्यादा होती है। मैं मैं बहुत ज्यादा ज्यादा नहीं होना चाहता हूं, ज्यादा होने की कला मैं जानता हूं। मैं सबको पछाड़ सकता हूं सिर्फ छह महीने में, लेकिन फिर मैं करूंगा क्या?
जी। हम्म।
अगेन क्या होगा उससे? उससे यह होगा कि मुझे उसको पछाड़ने में कुछ असत्य का प्रचार करना होगा, कुछ ऐसी बातें बोलनी होंगी जो कहीं है नहीं।
जी। जी।
मुझे रस्सी का सांप बनाना पड़ेगा और आदमी को हवा में चलाना पड़ेगा।
जी। हम्म हम्म
वो ब, अपने बस में देखा, वो आया भाई साहब, कोई पीछे कोई मांग नहीं रहता।
हम्म।
दांत में दर्द है लगा लो बाम, दांत में चीसा लगा लो बाम, एक बाम सौ दर्दों में आता है काम। घर में माँ बहन बहन बेटी हुआ करती, मुंह पे जाती सूजन, एक चावल के बराबर दाना हाथ पे रगड़ो, ऐसे दांत पे घुमाया इधर से उधर, दांत गायब, कुल्ला मारा, आप साफ। आया भाई साहब, किसी ने भी हाथ नहीं उठा रखा।
<laughs> हम्म हम्म
झूठ, झूठ का प्रचार, झूठ बोलना पड़ेगा, असत्य बोलना पड़ेगा।
हम्म हम्म।
और ये चीजें जो रुद्राक्ष की माला भी मैं ऐसी गिफ्ट पहनाता हूं, ये मुझे बताना पड़ेगा नेपाल से निकला हुआ सबसे पहले शुद्ध मैंने किया, पशुपतिनाथ जी के प्रकाश इस पे पड़ा हुआ है, किसी ने हाथ नहीं लगाया, सिर्फ इक्यावन सौ रुपये में आपके लिए।
जी।
और इस हिंदुस्तान में इतने बेवकूफों की तादाद है कि एक हजार लोग उसी दिन खरीद लेंगे उसको। जरा इक्यावन सौ को एक हजार रुपए से गुणा कर लीजिए आप,
हम्म हम्म। लाखों में जाएगा।
है ना जी। ऐसे फिर दूसरा सौदा है, फिर तीसरी चीज रखी है, फिर कोई चौथा सामान है, फिर वो अब मैं खोलने वाला हूं परमात्मा की दुकान। यहां चार सौ नब्बे रुपए में सी एंड एफ का रेट है गाय के घी का।
जी।
अगर आप एक हजार किलो लेते हैं चार सौ नब्बे में मिलेगा, मैं साढ़े चार सौ का बेचूंगा अपने यहाँ।
हम्म।
दुनिया में है कोई दुकान ऐसी?
हडसन वालों को भी नहीं पड़ रहा है साढ़े चार सौ का जो मैन्युफैक्चर है। मैं चार सौ चालीस रुपए की सब्सिडी दूंगा अपनी जेब से कि हर घर में घी का एक दीपक जले।
जी जी। हम्म।
वो जो चालीस रुपए में खर्च कर रहा हूं कि घर में दीपक जलाने के लिए, अगर ऐसे एक लाख घरों में दीपक जले तो मेरे चालीस लाख का ही तो खर्चा आया, पर मैंने एक लाख लोगों को परमात्मा के दरवाजे पे बैठा दिया ले जाके।
हम्म।
अब वो उससे मेरा चलता है हिसाब किताब, मैं उससे ले लूंगा चार पांच करोड़ रुपए, छुप पीछा तो छोड़ूंगा नहीं ईश्वर का भी, वहां से मेरा हिसाब चलता रहता, तो मैं उनसे लेना भी पसंद करता हूं। तो इसका अल्टीमेटली जितने व्यूअर बढ़ाना, ये सब करना, सब्सक्रिप्शन हो जाना, अच्छा बहुत शीघ्र ही बहुत शीघ्र ही ये एक लाख से आगे चली जाएगी सब्सक्रिप्शन, और हर व्यू फर्स्ट व्यू ही आपका दस हजार पांच हजार का हो जाया करेगा।
हम्म।
तब भी क्या होगा,
हम्म।
तब होगा क्या, उससे क्या होगा? उससे मेरा जो प्रकाश है उस पर कमी आएगी, मेरी योग्यता में वृद्धि नहीं होगी, मेरे काम में वृद्धि नहीं होगी, मेरे पुण्य में वृद्धि नहीं होगी, ये क्षरित होगा, कम हो जाएगा। हाँ, मेरी महिमा बहुत ज्यादा गाई जाने लगेगी, मुझे लोग ज्यादा जान रहे होंगे, लेकिन मैं जन्माना क्यों चाहूं जी? मैं जन्माना नहीं चाहता ना, मैं श्रेय और प्रेय से दूर रहना चाहता हूं।
जी।
तभी तो जंगल में मैं नोएडा में बैठ के सारा दिन पर्ची नहीं काट सकता था। मैं बीस साल पहले किसी किसी से ऐसे कभी कोई ज्यादा मुझे तंग करता था तो इक्यावन सौ रुपये उससे कुंडली के ले लेता था। मैं ग्यारह पंद्रह हजार इक्कीस हजार रुपये तो आज भी बड़े आराम से ले सकता हूं,
हम्म। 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 हम्म, जी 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 जी।
बड़े आराम से देंगे लोग, लेकिन मैं नहीं लेता। तो मैं मैं यहां क्यों हूं, मैं ये क्या सब कर रहा हूं? मतलब इसको मेरे कोई अभिमान या कोई इससे घमंड भी ना मानिए। ऐसे भी मानिए गुरुजी तो अपने आप को पता नहीं क्या समझ रहे हैं जी, और क्या पता नहीं क्या कह रहे हैं, और लोग कुछ सोच के पता है क्या करते हैं। मुझे ऐसे कई लोग मिलते हैं तो गुरुजी का ना तो बिजनेस आता ना कोई काम आता।
हम्म। हम्म। हम्म।
और कई लोग फिर सोचते हैं कि गुरुजी के साथ जुड़ के फायदा भी क्या होगा, ना तो ये खुद पैसा कमा रहे ना हम पैसा कमा पाएंगे। तो भैया तुम पैसा ही तो कमा रहे थे, तुम्हें पैसा कमाने के बाद क्या सुख, शांति, संतोष, आनंद, स्वास्थ्य, आरोग्य, धैर्य, प्रेम सब कुछ मिला? नहीं मिला ना, तो मतलब पैसा ठीक नहीं था।
हम्म। हम्म।
पैसा तो मैंने बहुत कमाया, पैसा तो सभी कमा रहे हैं, क्या सभी सुखी हैं?
हम्म। हम्म।
लेकिन मेरी कोई यात्रा नहीं है, मेरा कोई प्रश्न नहीं है, मेरी कोई इच्छा नहीं है, मेरी कोई ख्वाहिश नहीं है, मेरा कोई टू do list नहीं है। एक ये हो जाएगा तो उसकी दस बार गरज हो
हम्म। हम्म।
और वो प्रसन्न हो तो जो मर्जी करे, मैं तो उसका माध्यम हूं। अगर वो जो भी कराना चाहता है मुझसे कराएगा, लेकिन मैं अपनी गुणवत्ता, अपना एक पायदान जहां मैं खड़ा हुआ हूं, मैं इससे नीचे नहीं उतरूंगा, चाहे मुझे कोई भी प्रलोभन मिल जाए। किसी सारी, मुझे एक बहुत बड़ी एक्ट्रेस रही है हेमा मालिनी, नाम ही बोल देता हूं, उन्होंने कहा कि जी हम छह घंटे एक लाख रुपए पर डे लेंगे, छह घंटे गाली छोड़ के कुछ भी बुलवा लीजिए आप।
आप, मेरा यहाँ आने के बाद जीवन बदल गया। जैसे ही मैंने यह कदम रखा guruji के आश्रम में और मुझे खबर मिली कि मेरी बेटी का फलाना एक फंड था वहां रुका हुआ, वो मुझे प्राप्त हो गया। पंद्रह बीस डायलॉग उन्होंने बताए, यही हम सब बोल सकते हैं। आप जो चाहें गाली छोड़ के हमसे कुछ भी बुलवा लीजिए।
हम्म।
अब उन सबकी फीस है। जैसे वहां सुरेश मोहन ओबराय को लगाया, वो भी अपने शिफ्ट वाइज चालीस हजार रुपये पर शिफ्ट के लेते हैं। इनका एक लाख रुपए से लेके पांच करोड़ रुपए में दीपिका पादुकोण और वो वो भी आके बोल दे सलमान खान से बुलवा लो आप। अब जो गुटखा अमिताभ बच्चन मुंह में डाल रहा है, क्या गुटखा खाता है वो? जो अजय देवगन गुटखा मुंह में डाल रहा है, क्या गुटखा खाता है वो? जो ये जितने सलमान खान गुटखे, शाहरुख खान गुटखा खा रहा है, क्या गुटखा खाता है वो? लेकिन गुटखा पांच करोड़ रुपए में वो दिखा के एक्टिंग कर रहा है, तो वो तो यहाँ पैर दबाते ही मिल जाएंगे। अमिताभ बच्चन पैर दबा सकता है, आप पांच करोड़ रुपए दे दो उस बात के,
हम्म। हम्म।
या पैर दबाएगा और कहेगा कि मैं, मेरा स्वास्थ्य, मैं कोरोना से बचा इस वजह से कि मैं guruji के जाके मैंने पैर दबा दिए थे मसूरी आश्रम में। अब ये आपने एक छल का, प्रपंच का और एक झूठ का विश्व बनाना शुरू किया।
हम्म।
अब आप गिरे गड्ढे में, अब आपका एक कदम चला गड्ढे की ओर और परमात्मा ने आपकी तरफ से मुंह फेर लिया, तुरंत तुरंत मुंह फेर लिया।
हम्म। हम्म।
अब सब लोग आते हैं उनके आश्रम में ये है, उनके आश्रम में इतना फंड आता है, उनका आश्रम इतना चंदा है, उनका आश्रम इतना बड़ा, उनके कमरे इतने। मैंने कहा वहां कोई दिया जल रहा था क्या? बोले नहीं नहीं दिया विया तो वहां हमने कहीं नहीं देखा जी। बोले नहीं कहीं हवन ववन की कोई व्यवस्था हो? बोले नहीं हवन तो कभी वहां हमें सूचना मिली नहीं, चंदे की सूचना मिलती है कि जी आप ये इतना पैसा भेज दें, इतना पैसा भेज दें, इतना पैसा भेज दें। तो मैंने कहा कभी कोई अनुष्ठान हुआ हो कुछ, क्या guruji कुछ किसी को कुछ जीवन के परिवर्तन की कोई बात कर रहे हो, मंत्र बोल रहे हो? बोले नहीं मंत्र तो हमने बोलते उनको कभी सुना नहीं, और गाय को रोटी खिलाते हुए फोटो देखी है बस, और चीजों की देखी है, मंत्र तो हमने बोलते उनको कभी सुना नहीं।
जी।
तो मैंने कहा कोई और ऐसा उपकार का काम कर रहे हो, किसी की मदद कर रहे हो, कुछ और कर रहे हो कुछ? बोले नहीं उससे कोई मतलब नहीं, उनको तो अपने उससे मतलब है और वो अपना उस हिसाब से उनकी फीस है उस हिसाब से मिलते हैं वो। तो मैंने कहा उनके यहाँ सब कुछ है, परमात्मा नहीं है, और मेरे यहाँ कुछ भी नहीं है, सिर्फ परमात्मा मेरे यहाँ, इस बात की गारंटी देता हूं मैं।
नहीं नहीं, बिल्कुल बिल्कुल, इसमें कोई दो राय नहीं।
और ये जो कहलवा रहा है ये वही कहलवा रहा है।
इसमें इसमें एक मत होकर एक मत होकर सब सबको
मेरे यहाँ वो एक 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 डायलॉग आया था ना, एक फिल्म आई थी जिसमें अमिताभ बच्चन और शशि कपूर थे।
कहते भी हैं और मानते भी हैं।
वो एक दीवार दीवार में एक संवाद चलता है, संवाद चलते चलते एक बात मैंने भी देखी है उसको जब मैं कॉलेज life में, सभी चीज़ें मैंने जीवन में करने का मौका मिला मुझे, इसलिए मैं ज़्यादा मेरे मेरा विचार एकदम सुस्पष्ट है।
दीवार। जी जी जी।
और हर वही संबुद्ध रहस्यदर्शी, वही संबुद्ध गुरु जीवन में धर्म का पटाक्षेप कर सका है, लोगों के जीवन को रूपांतरित कर सका है, जो सभी तरह के रंगों में रहा है, जिसने हर तरह का अनुभव लिया वही हुआ है गुरु।
राय राय।
वरना तो ये जो जो वो होते हैं वो कुछ नहीं कर पाते, उनके पास कोई विजन नहीं होता, ना कोई तुलनात्मक अध्ययन होता है। उसमें डायलॉग आता है तो सारी बातें हो जाती है, मेरे पास ये है, मेरे पास घोड़ी बंगला, वो आपने सुना होगा। सबसे लास्ट में कहते हैं मेरे पास माँ है।
तो उनके पास सब कुछ रहे, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। और वो उस पूरी दुनिया को समेट के अपने ही प्रकल्प में रख लें, अपने ही परिधि में सारे विश्व की समा, तमाम संपदा को अपने पास रख लें।
जी।
बस जो मेरा परमात्मा है, मैं चाहता हूं कि मेरा हाथ उसके हाथ में रह जाए, बस सब कुछ वो ले जाए, मेरे को कोई दिक्कत नहीं, कोई भी समस्या नहीं, उसकी कीमत में मैं कुछ करना नहीं चाहता। ये एक बड़ी बात है और ये बड़ी छोटी बात है और बड़ी विनम्रता के साथ मेरी एक चीज़ है। अभी वीना सिंह जी हैं हमारे साथ, जितनी आपकी हमारी उम्र है इतना लगभग उनका अनुभव है, एटी प्लस हैं वो।
जी।
उन्होंने बड़ा उन्होंने मुझे गज़ल भेजी, बहुत अच्छी गज़ल।
ओहो।
और उस गज़ल के बारे में मैंने जब उनको फिर अनुभव शेयर किए तो वो चौंक गई।
हम्म।
उनका फिर प्रत्युत्तर में मुझे बड़ा अच्छा संदेश मिला। उन्होंने कहा, guruji आप सभी तरह के रसों में तिक मतलब सब तरह के रसों में रुचि रखते हैं और सब तरह से जुड़े हैं, तो ये बड़ा उनको बहुत अच्छा मैसेज है उस पर।
हाँ।
फिर उन्होंने उसको प्रभुपाद की घटना से जोड़ा कि वहाँ दो सन्यासी पहुँचते हैं, उनमें से कहता है जी मैं तो पूरी दुनिया छोड़ चुका, पूरी दुनिया में कुछ नहीं रखा, कोई रस नहीं है, कुछ नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है, सब बेकार है, मैं तो बस प्रभु की सेवा करना चाहता हूँ ठाकुर जी की।
जी।
दूसरा आता है, उससे पूछते तुम क्या करोगे? बोले जी मैं सारे ठाकुर जी जैसे चाहेंगे मैं उसी रंग में, उसी रूप में, उसी तरह से, उसी रस में उनके साथ रहूंगा। तो पहले वाले को वापस भेज देते हैं, दूसरों को बैठा लेते हैं। बोले जो खुद ही रसहीन है, जो खुद ही बेकार है, वो क्या परमात्मा में की सेवा करेगा? तो मैं जीवन के तमाम आनंद के साथ, जीवन के सभी, और मैं अपने शिष्यों के साथ भी यही चाहता हूँ, मैं किसी को नहीं चाहता कि सब इकट्ठे होकर हिमालय पर पहुंच जाएं, पर्वत पर जा बैठे।
हम्म।
मैं बीच बाजार चाहता हूँ अच्छाई का प्रचार प्रसार। कोई अध्यापक हो तो वो उस गुण तत्व को लेकर अपने अध्यापन में डाल दे, कोई क्लर्क हो वो अपनी क्लर्की में डाले, कोई master, जो जो अलग अलग अलग।
जी।
तो ये पूरी फ्रेग्रेंस, जब आप बीच बाजार में रह, एक आदमी समुद्र में मतलब नंगा नहाएगा क्या, निचोड़ेगा क्या? एक आदमी चला गया हिमालय पर्वत पर, मुझे गुस्सा नहीं आता, तुम्हें उस दिन पता चले जब किसी लाल किले की पैठ में पहुंचो और तुम्हारा पैर दबा दे कोई अपने सैंडल से या जूते से, तो तुम्हें समझ में आएगा गुस्सा आता है कि नहीं, तब पता चलेगा।
जी।
हिमालय पर तो किसी को गुस्सा नहीं आएगा, गुस्से का तो वहां पता चलेगा।
हम्म।
तो बीच बाजार आपकी गुणवत्ता कायम रहे तो समाज में अच्छाई का प्रचार प्रसार होगा, समाज में अच्छाई परिलक्षित होगी, समाज में अच्छाई बहुत तेजी से विस्तारित होगी, जिसको हम चाहते हैं। वरना तो क्या होता है कि हिमालय पर तो सब अच्छाई रह जाती है और बाजार सारा सड़गल जाता है, बेकार हो जाता है। तो ये दूषित पना समाज से निकल जाए, वो तब निकलेगा जब आप अच्छाइयाँ यहाँ से ले जाएं और उन्हें बाजार में फैलाएं।
जी।
एक दुकान पर बैठा हुआ आदमी जब डंडी मारना बंद कर दे, एक मिस्त्री जब ठीक काम शुरू कर दे, एक कोई टीचर ठीक तरह से शिक्षा का काम शुरू करे, एक इंजीनियर अपना काम बढ़िया शुरू करे, एक हलवाई अपनी मिलावट बंद करना शुरू कर दे, एक कोई आदमी अपना ठीक से कर्तव्यों का पालन शुरू कर दे, सरकारी दफ्तर में बैठा हुआ कोई आदमी रिश्वत लेना बंद कर दे, पुलिस डिपार्टमेंट में रहने वाला आदमी से किसी को सताए नहीं, तो ये यही तो हम यही तो फिर अच्छी दुनिया यही तो होगी, और क्या होगा।
जी। जी। जी।
यही फ्रस्ट्रेशन तो हमें सारी दुनिया से उखाड़ करके अध्यात्म के पथ पर लाने की तरफ लाती है कि हम किसी तरह से आध्यात्मिक पथ पर चले जाएं और हमें सुख शांति और क्या है, यही है जहां आप निर्लिप्त भाव से रह सकें। निर्लिप्त भाव क्या है? ना भूतो ना भविष्यति। और अगर हमारा भाव इस चीज में लगा है कि कोई हमें पसंद करे, ये भी तो एक कष्ट ही है।
हम्म।
तो अब आप किसी कोई हमें पसंद करे, ये वही तो है, कितने लाइक हैं आपके, कितने फॉलोअर्स हैं आपके, मैं तो पहले जब पुस्तक किसी को देता था उससे कहता था कि वो कहता बहुत अच्छी लगी, बहुत अच्छी लगी।
हम्म।
मैंने किसी से मत बोलना, किसी को कहना नहीं, चुपचाप किसी को दे देना, उसे अच्छी, उससे पूछना भी नहीं कैसी लगी। वो कहने लगे कि बिल्कुल बेकार लिखी है, कुछ भी बात मेरी समझ में तो आई नहीं, अच्छी बात तो नहीं है इसमें कोई भी। तो अंडा छोड़ो, अंडे में सबसे बढ़िया स्वाद आ रहा, शराब छोड़ो, ये कौन सा राइटर हुआ, ये मांस छोड़ दो, ये फलाने काम छोड़ दो, ये किताब किताब कूड़ा है। तो तुम पूछना भी पलट के मत उससे कि कैसी लगी, हो सकता तुम्हें गुस्सा आ जाए, तुम फिर अपने तुम उससे संघर्ष में जुड़ जाओ, तुम मेरी वहां जाके वकालत करनी शुरू कर दो, हमारे guruji हमारे guruji। तो उसकी जरूरत नहीं है।
हम्म।
शांत है सुखाए, कोई चेष्टा ना करो, उसका पीछा भी मत करो। तो ये बातें जो हम डालते हैं, हम इसका पीछा नहीं करते। किसी को अच्छा लग रहा है ये उसी की अच्छाई है, और किसी को कुछ बुरा लग रहा है तो वो हमारी कोई बुराई है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर हमारे प्रवचन में किसी को कोई बुरी बात लगी तो शायद हमें उसे कहने का ढंग नहीं आता होगा, हम लोगों को उस तरह से नहीं समझा पाए, तो हमारी बुरी हमारी बुराई थी वो।
हम्म। हम्म।
लेकिन अगर उसमें अच्छी बात लगी तो उसके हृदय की सच्चाई और अच्छाई थी जो उसको अच्छी लगी। तो हम तो ऐसा मान के चलते हैं। तो हम इसमें कभी ये नहीं चाहते कि भाई हम किसी को ऐसा सताएं कि भैया तू इसको ये कर वो कर, हम कभी नहीं करते।
नहीं नहीं।
मैं तो अब देखिए हमारा ग्रुप है बना हुआ इंस्टाग्राम, उसमें टेलीग्राम पर, आप भी उसमें मेंबर हैं।
हम्म। जी।
अब मतलब वैसे अभी बातें बड़ी, लेकिन मेरे प्रयोग हैं सारे ये।
हम्म।
अब गुरु अलग अलग ढंग से प्रयोग करता है जिनको हम कभी समझ नहीं पाते। बड़ी बारीक कीमियाज होती है गुरु की, उन्हें हम कभी नहीं समझ पाते।
जी।
मैंने एक आदमी कोई मेरे पास आया, उसने कोई समस्या बताई, सपोज करिए, मैंने उससे कहा तुम ये एक पौधा ले जाओ, वो जाकर पौधा पटक दिया रास्ते में, मतलब उधर
हम्म। अच्छा, आपने दिए हैं लग, लगभग हर आगंतुक को आपने।
सबने लगभग लगाए हैं, लेकिन मैंने उदाहरण दिया। मैंने सपोज करो मुझे उसने कोई बात बताई, मैंने उसे पर्टिकुलर उसके उपचार का एक पौधा दिया, मैं समझ गया कि उसको मैं फालतू ज्ञान दूंगा तो समझ नहीं पाएगा। शनि के मंदिर में दीपक जलाओ, वहां इतना उड़द का दान करो, ये करो, ये खुद घर में तो किसी के लिए ध्यान रखता नहीं, ये क्या करके आएगा। मैंने इसे शनि का पौधा दे दिया, मैंने तो उसकी सेवा करना। तो उसे लगा कि यार मैं क्या तो पूछने गया था, क्या इनसे बात करने गया, मैं सोचता नीलम बेचेंगे, उसमें कुछ पैसे कमाएंगे, कुछ फलाना करेंगे, कुछ ज्वेलर से भी कुछ होगा इनका साठ गांठ, वो तो उसने कुछ करा नहीं, एक पौधा थमा दिया मुझे, यार पौधा ही मुझे लेना होता तो मैं आश्रम में क्यों आता, और पौधा रास्ते में किसी की दुकान पर रख के चला गया। तो आपका सौभाग्य तो वहीं रह गया ना।
जी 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 जी।
ये तो मेरी कीमिया थी आपके सुधार की, जो आप समझ नहीं पाए। तो गुरु अपने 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 ढंग से बहुत सारे काम करता है, लेकिन उन्हें हम कभी पकड़ नहीं पाते, उन्हें हम समझ नहीं पाते, तो हम उस पर तो ध्यान देते नहीं, बाकी चीज़ों पर ध्यान देना लग, लग जाते हैं। तो हम अगर हम किसी चीज की ये चेष्टा कर रहे हैं, उसका पीछा करते हैं, तो वो हमें दुख देती है। समाज में दुख है, संसार में दुख है, समाज में सुख है, संसार में सुख है, लेकिन एक ऐसी अवस्था भी है जहां ना सुख है और ना दुख है। वही अवस्था संबोधि की अवस्था है, वही अवस्था enlightenment की अवस्था है, वही अवस्था आपके परमात्मा के साथ साक्षात्कार की अवस्था है।
जी।
तो हम गंगा में जाकर के भी सूखे ही हैं, हम समुद्र में जाकर के भी सूखे ही हैं,
हम्म।
और हम धूप में खड़े होकर के भी गीले ही हैं।
जी।
तो ये थोड़े विरोधाभास होते हैं। तो हम ये इस चीज़ में सोचना कि अब जिनके व्यू बहुत ज़्यादा थे उनका नतीजा देखो ना आप क्या था, क्या हुआ।
हम्म हम्म हम्म।
मैंने बताया ना कि कितने पांच करोड़ लोग राम रहीम को प्रतिदिन एक रुपए का दान देते थे, पांच करोड़ रुपए प्रतिदिन आ जाता था।
जी जी जी। हम्म
चार लाख करोड़ का आदमी था वो, जेल में जीवन बीत रहा है। आपने किसी के जीवन को क्या रूपांतरित किया, आपने किसी के जीवन का क्या दुख हरा। अब तो फिर आप उस श्रेणी में उस धर्म के काम के अधिकारी नहीं कहलाने के अधिकारी नहीं हैं आप।
हम्म हम्म
बाकी काम तो सारी दुनिया कर ही रही है। और पैसा, पता नहीं लोगों को इतनी पैसे, उनके पास पैसा भी नहीं है। मैं आपको सच बताऊं, जो पैसे के दीवाने हैं मैं उनके पास पैसा भी नहीं देख पाता हूं।
हम्म हम्म
उनसे ज्यादा रिच तो हम हैं। मतलब बड़ी माफी से, मतलब अगर हमें कोई चीज दस रुपए का कोई गोलगप्पा खाना है तो हम खा लेते हैं, हमें कोई बीस रुपए का पौधा खरीदना हम खरीद लेते हैं।
हम्म हम्म।
अभी हमें अभी हम कोशिश, अभी हमने पौधे हम सब खरीदते हैं लेकिन लोगों को गिफ्ट करते हैं। मैंने बताया परमात्मा की दुकान खोलने वाला हूं मैं। हम मैं चार सौ नब्बे का सामान लूंगा जिसकी एम आर पी साढ़े छह सौ होगी।
जैसे नेकी की, जैसे ने, जैसे नेकी की दीवार।
हाँ, साढ़े छह सौ उसकी एम आर पी होगी, चार सौ नब्बे की एफ एन जो उसकी सी एंड एफ की प्राइस होगी, और साढ़े चार सौ का मैं बेचूंगा।
ओके।
एक आदमी को एक ही किलो दूंगा, ज्यादा नहीं दूंगा, फिर अगली बार दूंगा उसको,
हाँ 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 हाँ।
क्योंकि उसमें करप्शन ना हो, लोग जाके दुकान पे लाके बेचने लगे उसको।
ओ हो हो।
बहुत तरह के बहुत एस्पेक्ट है।
हाँ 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 हाँ।
किसी ने मुझसे तुरंत ये भी कहा ये दस किलो तो फिर हमें दे देना, हमारी भी एक बार छोटी सी शॉप है। हम मैं कहा अच्छा मैं समझ गया, तो मैंने कहा एक ही किलो देंगे। फिर उसने हमें भी ज्ञान दिया कि इसे एक ही किलो देना है हर किसी को। तो हमें भी ज्ञान देने वाले बहुत होते हैं, ऐसी बात, हमें भी बहुत सारी जानकारियां प्राप्त होती रहती हैं समाज से सैम्पलिंग के थ्रू।
जी जी जी
तो हमें इस चेष्टा में कभी नहीं पड़ना चाहिए कि किसी के क्या व्यू है, कि उसका अपना व्यू देखो ना क्या होगा, वो कितने कष्ट में है।
जी।
मैं जानता हूं ऐसे लोगों को, वो बेचारे मेरे पास आते हैं, ऐसे बहुत सारे बहुत सारे मेरे पास आते हैं।
हम्म हम्म हम्म
अभी एक आश्रम बना रहे हैं, बहुत पुरा बहुत बनारस के हैं वो, बहुत बड़े आचार्य हैं। मुझसे पूछ रहे थे वो बहुत सारी बातें। मैंने उनसे यही कहा कि यूं ही मत कर लीजिए एहसान के तोहफे कबूल, जाने किस एहसान के बदले में क्या मांगे कोई।
हम्म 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 हम्म, हम्म,
हफीज मेरठी का शेर है ये, यूं ही मत कर लीजिए एहसान के तोहफे कबूल, और जाने किस एहसान के बदले में क्या मांगे कोई।
बिल्कुल।
ये तो हुआ ऑब्लिगेशन का रिजल्ट। अब हुआ कि साहब बहुत सारे सब्सक्राइबर हैं, बहुत सारे व्यूअर हैं, बहुत सारे लाइकर्स हैं और सब हैं, आपको बहुत लोगों को आप जानते हो। तो इसके इसके एवज में दूसरा शेर सुनाता हूं आपको कि वो वक्त का जहाज था करता लिहाज क्या,
जी। हम्म।
वो वक्त का जहाज था करता लिहाज क्या, मैं दोस्तों से हाथ मिलाने में रह गया।
करता हूँ। ओ हो हो।
बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। वक्त चला गया और आप वहीं रहे, कारवां गुजर गया।
अब लाइक फलाने ढिमकाने ये वो ये ये जो माया है सब, ये सारा का सारा इल्यूजन है, ये सब राहु केतु है।
<laughs> हाँ हाँ हाँ, इल्यूजन।
मैं तो अभी भी अभी भी मेरा समय बहुत चीजों में बेकार हो जाता है। अभी मैं सदु मैं थोड़ा अपनी रात को देर तक अब काम कर रहा हूँ, उधर मैं एक बजे तक काम करता हूँ, उधर फिर तीन बजे से फिर छह बजे तक मैं काम करता हूँ।
हम्म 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 हम्म
तो मैं मेरी लंबी वो है जो मैं काम कर रहा हूँ। अभी कुछ पुस्तकों के पारायण उस पर हम काम कर रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म
मैं हमेशा प्रतिदिन ये सोचता हूँ अपने परमात्मा के साथ जब मेरी बात होती है कि जब मैं नहीं रहूँगा तो मैं इस समाज के, इस विश्व के, इस हिंदुत्व के, इस दुनिया के, इस मानुष मनुष्य के जीवन के कल्याण के लिए क्या ऐसी बात छोड़कर जा सकूंगा कि जिससे उसका जीवन आलोकित होता रहे, जिससे उसका जीवन प्रकाशित होता रहे, जिससे उसके जीवन में कहीं से उसे रोशनी की किरण ना दिखाई दे, तो वो कहीं भूला भटका कहीं मेरे चैनल पर या मुझे किसी प्रकार से मेरी पुस्तक पढ़ ले या कुछ देख ले, तो उसके जीवन में अगर एक भी व्यक्ति के जीवन प्रकाशित हो जाए तो मैं अपने आप को धन्य समझूंगा।
हम्म
मेरा रोज अपने आप से ये प्रश्न होता है,
हम्म
क्योंकि अल्टीमेट वही तो। अच्छा, लोगों के साथ क्या है, लोगों ने ना तो प्रोफेशनली बहुत हाइट ली हुई होती है, बहुत अच्छे पदों पर कभी रहे नहीं होते हैं, बहुत अच्छी साथ संगत में कभी रहे नहीं होते हैं।
हम्म जी जी जी
मेरी तो प्रेमिकाएं भी बहुत रही, मेरी तो यात्राएं भी बहुत रही, मैंने तो जीवन में सब बहुत उच्चतम आयाम में स्पर्श किया है जो लोगों को आज भी ड्रीम हो सकता है, उसमें छोड़ के चल दिया, तभी तो मैं ये कर पा रहा हूं।
जी। हम्म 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 हम्म
अब ये जो बाकी बाबे हैं ये बेचारे उसमें उलझे हुए हैं, किसी को खाना ही ठीक नहीं मिला, किसी को कुछ नहीं ठीक, वो उसमें ही उलझे हुए बेचारे, उन्हीं सब में रह जाते हैं।
हम्म
तो मैं तो देखिए, जब बुद्ध चले, अब बुद्ध कह रहे हैं मैं तुम जैसा, लोग सोच रहे तो हम जैसे, ना ना ना, वो इस लेवल पे कह रहे हैं कि मैं तुम जैसा, कि जब मैं enlightenment को उपलब्ध हो सकता हूं, जब मैं ईश्वर को प्राप्त कर सकता हूं, तो तुम क्यों नहीं कर सकते?
हम्म हम्म हम्म
चेष्टा करो, तुम भी ध्यान करो, तुम भी ईश्वर का मनन करो, तुम भी आगे जा सकते हो, तुम्हारा भी मोक्ष हो सकता है, तुम्हारा भी कल्याण हो सकता है।
जी जी जी।
लोग कह रहे तो हमारे जैसे।
हम्म हम्म हम्म
बुद्ध क्यों बुद्ध हो सके, राम क्यों राम हो सके? क्योंकि सब सम्राटों के पुत्र थे, सभी चीजों को अतिशयता में अनुभव किया था उन्होंने, हर चीज की अनुभूति बहुत गहरी थी, तभी जीवन में उन चीजों से मुक्त हो सके।
जी जी।
अब एक आदमी छोटी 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 चीजों में फंसा हुआ है, अब एक आदमी बिल्कुल नंगा खड़ा है, वो कहता जाओ मैंने वस्त्रों का त्याग किया, अरे तुम्हारे पास था ही नहीं भाई कुछ।
हम्म
अब कई बार लोग इसको पर उदाहरण के लोग तरह से मुझे समझानी पड़ती है, कभी ऐसी बातें बोलनी पड़ती है जो अप्रीतिकर हैं, लेकिन वो कभी कभी समझाने में काम करती है, वो भाषा लोग एकदम समझने के आदी होते हैं। मैंने सत्रह साल पहले तीन लाख रुपए महीने की नौकरी छोड़ी, अगर मैं कंटिन्यू कर रहा होता तो पंद्रह लाख रुपए महीने का आदमी होता मैं।
हम्म
तो पैसा कमाने का तो मेरा उद्देश्य ही नहीं था। फिर वो बुरी बात थी क्या?
हम्म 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 हम्म
बहुत, हिंदुस्तान का सबसे बड़ा व्यक्ति था और मेरा पोस्ट भी सबसे सुप्रीम था, एक ही आदमी था, मैं सबसे टॉप पर था, सीधे मेरी प्रेसिडेंट को रिपोर्टिंग होती थी, मुझे कोई बीच में कोई लफड़ा ही नहीं था।
जी जी जी
आज मेरी तनख्वाह हर हर साल बढ़ा देते थे, तीस चालीस परसेंट बढ़ जाती है, बहुत तेजी से तनख्वाह बढ़ती है।
जी जी
पंद्रह लाख नहीं होती, दस बारह लाख तो हो ही जाती।
तो दस बारह लाख रुपए की तनख्वाह, उसके अलावा मेरा अपना प्रोफेशनल वर्क वो अलग था, मेरे अपना अध्यापन और सारी किताबों की राइटिंग, वो सारे जो मेरे पर रॉयल्टी आती है वो सब कुछ अलग था।
जी।
तो मैं पंद्रह बीस लाख रुपए महीना का आदमी तो मैं था ही था। अगर मैं आज, अभी मेरे चैनल में बहुत सारे लोगों में मेरे दोस्त हैं, चूंकि मीडिया में मेरी एक अपनी एक स्पेशलाइजेशन रही है, मैं उसका प्रोफेसर रहा हूँ, तो आज भी मेरे पास ऐसे वो आते हैं कि मैं अगर यहाँ से एक रेज्यूमे आज भेज दूं तो जाते दिल्ली में पांच लाख रुपए महीने की नौकरी ज्वाइन कर सकता हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
पांच से दस मिनट नहीं लगेंगे मुझे, रेज्यूमे भेजूंगा और मैं कहूँगा कल आ रहा हूँ मैं, फिर जी ग्यारह बजे आप पहुंच जाना, एक सीट अलग से केबिन में उनके लगवा दीजिए। प्रोफेसर साहब चलो मान गए। हर साल मेरे पास आपने क्या सोचा? मैंने कहा आप गलत सोच रहे हो, मैंने जो सोचा, और पूछने वाले कहीं निकल भी गए, मुझे बड़ा अफसोस होता है उनका।
ओहो।
वो वही थे सारे, वो वही सो कॉल्ड प्रोफेशनल थे, बहुत यंग एज में।
हम्म।
मेरा एक बड़ा अभिन्न मित्र जी न्यूज जी उसका हेड अनिल आनंद, पचपन तिरपन चौवन साल की उम्र में एक्सपायर हो गया,
हम्म। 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 कोविड।
नहीं कैंसर हो गया।
ओके।
वो हर समय बहुत ज्यादा ये सब सोफ में रहना और हर चीज का आर्टिफिशियल और सब, ये बड़ा, ये आपके जीवन के लिए घातक है।
हम्म। हम्म।
टुवर्ड्स रूट्स में जाना पड़ेगा। मुझे बड़ा दुख हुआ, कनुप्रिया वो कोविड में चली गई, बहुत सारे लोग चले गए।
ओके।
तो इसमें सब ऐसा नहीं था कि सब उस तरह के रहे, कुछ प्रकृति की वो भी रही है, पर मेरा कहने का मतलब ये था कि अल्टीमेटली सब चीज़ों में कहने के धन का उपार्जन है। फिर जब बहुत ज़्यादा धन आप उपार्जित कर लोगे तो क्या वो विकार भी तो लेके आ सकता है,
परछाई तो आएगी,
कुछ तो चीज़ ऐसी ला सकता है कि जिससे हमारा मति भ्रम होने लगे, या या पता नहीं मतलब हाँ किस तरह की संपत्ति आ जाए कि वो विपत्ति भी साथ में ले आए।
विपत्ति। हम्म।
अब इनसे कोई पूछे तुमने चार लाख करोड़ कमा के क्या किया भाई, तुमने दस हजार करोड़ कमा के क्या किया भाई,
हम्म। नींद गवाई।
सिवाय वहां कोर्ट कचहरियों के चक्कर काटने के। और वो होगा, वो इसलिए होगा कि आपको लोगों को अलाउ करना पड़ेगा फिर, क्योंकि लोग आपको अलाउ कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। निबट।
जब लोग आपको अपने जीवन में अलाउ करेंगे तो आपको उन्हें अलाउ करना पड़ेगा आपके साथ, और फिर कोई कहां क्या कर रहा है, हर चीज की जिम्मेदारी आपकी है।
जी। हम्म। हम्म।
तो ये इस तरह की, फिर उसमें ऐसे लोग होंगे, आज तो मेरे पास बहुत समय है, आज मैंने आपके लिए समय निकाल कर रखा, आज मैं आपसे प्यार से बात कर रहा हूं, कल को हो सकता है मैं आपको कम समय दे पाऊं, तो अब शर्मा जी नाराज हो जाएंगे तुरंत।
हम्म।
तो अब शर्मा जी, वर्मा जी, मिश्रा जी, वशिष्ठ जी, ये जी वो जी, मैं इनके लिए बैठा तो हूं नहीं, मतलब उनसे मेरा कोई वो नहीं है, लेकिन मैं सिर्फ उनके सेटिस्फैक्शन के लिए तो नहीं हूं।
हम्म।
एक बहुत बड़े guruji, उन्होंने कहा जी ढाई लाख रुपए का चंदा कटता है हर महीने, मेरे गले में पट्टे बांध दिए ऐसे पंद्रह बीस, जो कि मेरा दो करोड़ रुपए महीना का खर्चा है। हिंदुस्तान के नंबर वन आध्यात्मिक गुरु की बात कर रहा हूं मैं, सबसे ज्यादा फेमस नाम नहीं लेना चाहूंगा क्योंकि एक मित्रता की लिहाज होती है, लेकिन उनके दुख वो तो मुझसे बोलते हैं ना, जब हम फ्लाइट में जब हम साथ जाते हैं कॉन्फ्रेंसेज में, पता नहीं, बोले मैं बोले अरे तुम तो बहुत सुखी हो।
हम्म। जी जी जी। हम्म।
और मैं आपको एक और दिल की बात बताऊं, ये तो मैं अब दूसरे तरह का मैंने शुरू किया इसलिए कर रहा हूं, मैं तो आश्रम भी नहीं खोलना चाहता था, आपको बताऊं।
आश्रम मैंने जिस साल दो हज़ार सोलह में खोला है, मेरी यात्रा का स्टॉप दो हज़ार सोलह में ही लगा है, उसके बाद से मैं जा ना सका।
आपने
मैंने अपने पैरों में बेड़ियां डालनी हैं, वरना मैं पूरी दुनिया में घूम के इसका प्रचार प्रसार करना चाहता था कि हर गांव, हर गली, हर पूरा दुनिया देखूं मैं, करूंगा तो अब भी, लेकिन अब इसकी गति रुक गई।
आपने कहा था कि
अब बहुत सी चीजें मुझे देखनी पड़ती हैं, बहुत से काम मुझे इसमें मेरी प्रेजेंस, अब ये पेड़ पौधे मुझे बच्चों की तरह इनके साथ मेरा लगाव हो जाता है।
हम्म हम्म
तो मैं पहले बैरागी आदमी था, नारद मुनि की तरह थैला कंधे पर लटका के मैं पूरी दुनिया घूमना चाहता था, मेरा मूल प्रकल्प यही था।
हम्म
लेकिन फिर मैंने सोचा थोड़ा एक स्थान तो बना ही लो। नोएडा, दिल्ली, मेरठ में तो हमने अपनी ही लैंड थी, हम कहीं भी बना सकते थे।
हम्म हम्म जी।
जंगल में इसलिए आके बैठे थे कि कोई यहाँ आएगा नहीं, कोई हमें सताएगा नहीं। <laughs> सीधी बात मैं आपको बताऊं तो अगर लोगों को बहुत मिलना होता, लोगों की पर्चियां काटनी होती, लोगों को कुछ काम, आज आज लगा दो जाके काउंटर, आप शाम को उठोगे एक डेढ़ लाख रुपए लेकर के, आपको बाहर बैठा दूंगा मैं इक्यावन इक्यावन सौ रुपए की पर्ची काटने के लिए, और सब सेटिस्फाइड होकर जाएंगे। ये विद्या तो मैं लोगों को करते हुए देख ही रहा हूं पिछले बीस सालों से, लेकिन उनका जीवन निरंतर गर्त की ओर है, उनका जीवन निरंतर नर्क की ओर है, उनका जीवन निरंतर किसी न किसी दुख में है।
हम्म जी।
उन्हें खाना नसीब नहीं है, उन्हें सोना नसीब नहीं है, उन्हें सबसे बड़ी बात, सबसे बड़ा लॉस है, उन्हें परमात्मा नसीब नहीं है।
नहीं।
तो मैं इतनी मूल्यवान चीज, अब मेरे बाद, अब मैं बोलता हूं कि मैं, नरेंद्र मोदी भी कुछ करेगा तो ये करेगा जो मैं कर रहा हूं, इसके बाद कुछ बचता नहीं करने को।
हम्म नहीं बस
तो जो चीज अल्टीमेट हो, जब मैंने वो, जब जिसने बादाम के,
उन्होंने उन्होंने संदेश वैसे दिया है उस उस कमरे में बैठकर वहां बद्रीनाथ या केदारनाथ जी में जिस रूम में वो बैठे हैं, वो नहीं गत वर्ष की बात है।
अच्छा अच्छा हाँ अच्छा, मैंने नहीं सुना, हाँ नहीं वो तो मैंने, मुझे पता है कि वहां वो गए थे, बीस घंटे वहां रहे, पर वहां से कोई उन्होंने मैसेज भी दिया ये मुझे नहीं।
हाँ, और उन्होंने meditation meditation जो की कुछ कमरे में बैठकर वो कुछ देर उन्होंने,
अच्छा हाँ, यही करना है, इसके बाद कुछ बचता नहीं है किसी के पास भी।
हाँ सुबह
तो जो काम सबसे अंत में करना है और सबसे श्रेष्ठतम है, सबसे श्रेयस्कर है, सबसे पुण्यधर्मा है, सबसे शांति सुख और आनंद का दाता है, उस कृत्य को क्यों ना करें फिर हम
जी जी उसी में हम सब देर कर रहे हैं।
उसी में हम सब देर कर रहे हैं।
आर्यं शरणं शुभमस्तु, संभव करणम् अरमस्तु। आर्यं शरणं शुभमस्तु, संभव करणम् अरमस्तु।